देखिएगा सड़कें जाम हो जाएंगी, जेल भर जाएंगी पूरे उत्तर प्रदेश की। आपको ये कहने का जो अवसर मिल रहा है फिर नहीं मिलेगा। हम किसी से नहीं डरते, डरते वो हैं जो गलत होते हैं। दलाल डरते हैं, धोखेबाज डरते हैं, दोगले डरते हैं। हम नहीं डरते किसी प्रशासन से, हम सच्चे हैं और अपनी सच्चाई से मांग कर रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी की चालें हैं हम लोगों को बिखराव कराने के लिए। जब गलत सवाल करेंगे तो उसका जवाब गलत आएगा।
के वहाँ से बोल
सरकारी जमीन पे इनके भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय जल संचयन मंत्री ने कब्जा कर रखा है, बदनाम कर रहे हैं Azam Khan साहब को।
किसानों की जमीनें हैं भाई।
योगी जी ने, मोदी जी ने, उनके मंत्रियों ने जो कब्जे कर रखे हैं जमीन पे, उनकी तरफ तो कोई ध्यान नहीं दे रहा है। सबसे महाभ्रष्ट, सबसे महाभ्रष्ट जो झूठी सरकार है ये भारतीय जनता पार्टी की।
अच्छा क्या
तो इन्होंने योजनाएं बहुत अच्छी बनाई हैं, मैं दाद दूंगा, ताली बजाऊंगा, सलाम करूंगा उनको। आ रही है मान लेते हैं, तो इसमें बना क्या है? Azam Khan साहब ने बिल्डिंग बना ली अपने। देखिए, समाजवादी पार्टी पर दाग लगाया जा रहा है, लगता नहीं है। पूरा का पूरा सूपड़ा साफ होने जा रहा है भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश से। सपने नहीं है मान्यवर, कैमरा लेके जाइए गांव देहात में, अंदर इंटीरियर में, जहां पर सड़क बना दिखाई है मोदी जी ने, योगी जी ने, वहां पर कीचड़ के गड्ढे पड़े हुए हैं। कहें तो अभी ले चलूं अभी आपको।
बात अगर कोई डिसीजन ऐसा
अपनी जान की बाजी लगा देंगे इस गेट को बचाने के लिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते। तुम्हारे बुलडोजर अगर आएंगे तो उनके आगे लेट जाएंगे, हमें कुचल के तोड़ देना इस गेट को। वही तो, वही तो उनसे सबसे बड़ी गलती हो गई माननीय Azam Khan साहब से।
BJP गवर्नमेंट ने
मुर्गी चोरी, बकरी चोरी, भैंस चोरी, ये दाग नहीं है।
की हो चोरी।
हजारों करोड़ रुपए भीख मांग के जनता से इन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया। इतना बड़ा नेता बकरी चुराएगा, मुर्गी चुराएगा, ये तो आप लोगों का आरोप है। हम लोग काम कर रहे हैं गांव-गांव मैडम, और हम लोग काम कर रहे हैं, मतदाताओं को जागरूकता फैलाने का काम करने जा रहे हैं। हर गांव में हमारी समाजवादी समर्थक मोर्चा की टीम जाने वाली है और मतदाता जागरूकता कैंप लगाने जा रहे हैं। आपको बुलाएंगे, आप देखिएगा।
Ruhelkhand Samachar
2022 के चुनाव में
आपके लिए ला रहा है
यूपी में किस्सा कुर्सी का,
उत्तर प्रदेश की राजनीति पर एक प्रोग्राम,
देखना न भूलें
यूपी में किस्सा कुर्सी का।
सिर्फ रुहेलखंड समाचार पर। आज Azam Khan को एक बड़ी राहत की खबर मिली है। Azam Khan की Jauhar University Gate पर हाई कोर्ट ने चार हफ्ते का स्टे दिया है। तो वही ज़्यादा जानकारी के लिए आज हमारे साथ आज़म के समर्थक भी मौजूद है और हमारे एडिटर रवि सक्सेना जी भी मौजूद है। रवि जी से बात करते हैं, आखिरकार आज़म को ये बड़ी जो कामयाबी सफलता मिली है, जो राहत मिली है, उस पर वह क्या कहेंगे और क्या कुछ सुप्रीम वो हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया है। जी रवि जी।
एक बात साफ है कि जहां आज़म के समर्थकों में जो अभी स्टे हाई कोर्ट ने दिया है, हम मैं मेरे इलाहाबाद भी लोगों से बात हो रही थी, आज़म के वकील से भी बात हुई, उन्होंने कहा कि अभी हमको स्टे तो मिला है, और स्टे में ये है कि अभी हम जो पीछे गेट देख रहे हैं, ये, ये यूनिवर्सिटी का गेट है, इस गेट को कुछ दिनों तक और राहत है, मतलब दिखेगा लोग Rampur वालों को, इंडिया में रहने वाले लोगों को कि भाई ये Azam Khan का ड्रीम प्रोजेक्ट था, ये गेट अभी है। लेकिन एक टॉप एक चीज़ और है कि आज़म को किस तरह का स्टे है। Azam Khan को जो स्टे मिला है हाई कोर्ट से, मात्र अभी चार हफ्ते का है। उन चार हफ्ते में उत्तर प्रदेश सरकार को एक एफिडेविट मतलब दाखिल करना है, जवाब दाखिल करना है कि वो क्या है प्रकरण पूरा, कितना होना चाहिए। लेकिन एक बात साफ है कि अभी कुछ दिनों के लिए आज़म के समर्थक जो है मिठाई बांट सकते हैं,
हाँ, जैसे कि हाँ, एडिटर हमारे रवि सक्सेना जी ने बताया कि आज़म के समर्थक चार हफ्तों के लिए मिठाई बांट सकते हैं, लेकिन चार हफ्तों के बाद पता चलेगा आखिरकार क्या होगा। तो वही हमारे साथ आज़म के समर्थक भी मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि उनके मन में कितनी खुशी चार हफ्ते के स्टे को लेकर दिख रही है। मैं दिखाना चाहूँगी मेरे साथ समाजवादी समर्थक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी मौजूद हैं और उनके कार्यकर्ता भी मौजूद हैं। मेरे साथ हमारे एडिटर रवि सक्सेना जी मौजूद हैं। आज राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीम इकबाल से बात करेंगे। अजीम जी, आप आंदोलन कर रहे हैं, चार हफ्ते का स्टे मिला है गेट को लेकर, क्या बचा पाएंगे?
ये हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है। आज कोर्ट ने जो चार हफ्ते का जो हमें स्टे दिया है, हम कोर्ट के लिए का शुक्रिया अदा करेंगे और धन्य, हार्दिक धन्यवाद देना चाहेंगे और उन समस्त लोगों को भी धन्यवाद देना चाहूँगा, उनका आभार व्यक्त करना चाहूँगा जिन्होंने Jauhar University के गेट को बचाने के लिए आंदोलन किया है। और ये आंदोलन जब तक पूरी तरह से गेट की सुरक्षा नहीं हो जाती है, ये हमारा आंदोलन जारी रहेगा और हम इसके लिए मांग करते रहेंगे।
आप यूनिवर्सिटी गेट को बचाने के लिए घर पर बैठ के ही प्लान कर रहे हैं, धरातल पर कब आएंगे?
गेट घर पर बैठ कर के योजनाएं बनती हैं, धरातल पर काम हो रहा है। हमने अभी साइकिल यात्रा निकाली है और बराबर हमारे समाजवादी समर्थक मोर्चा के और समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता इसके लिए बराबर आंदोलन कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, ज्ञापन पेश कर रहे हैं और जिस तरह से भी जो संभव हो सकता है लोकतंत्र में वो आवाज़ उठा रहे हैं।
साइकिल पर फोटो खिंचवा लेना, अभी स्टे मिला आप लोग लड्डू बांट देते हैं, और पीछे जब जन्मदिन हुआ तो आप लोगों ने केक काट लिया। आज़म भाई बीमार हैं, कहाँ है सहानुभूति आप लोगों की?
देखिए, मामले कोर्ट में चल रहे हैं। हम लोग अल्लाह से, ईश्वर से, भगवान से, गॉड से प्रार्थना कर रहे हैं और जन आंदोलन भी कर रहे हैं, साइकिल यात्रा भी निकाल रहे हैं। और हमने देख, आपने देखा होगा पिछले दिनों समाजवादी पार्टी के द्वारा पूरे प्रदेश स्तर पर आंदोलन हुआ है Azam Khan साहब की रिहाई को लेकर के और Jauhar University के हिफाजत के लिए।
जो आपने बार बार आप इस बात को कहते हैं कि हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, कहाँ हैं भाई? आपका आंदोलन केवल फोटो खिंचवाने तक का लगता है मुझे अजीम भाई।
क्या आप साइकिल यात्रा को आंदोलन नहीं मानते? क्या आप ब्लॉक प्रमुखों के, क्या आप ब्लॉक मुख्यालयों पर, जिला मुख्यालयों पर धरने प्रदर्शन को, ज्ञापन देने को आप आंदोलन नहीं मानते। अभी आंदोलनों की शुरुआत हुई है और जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है जन आक्रोश फैलता जा रहा है। अगर इसी तरह से ऐसे ही शिकंजा कसने की कार्रवाई रही तो आप देखिएगा सड़कें जाम हो जाएंगी, जेल भर जाएंगी पूरे उत्तर प्रदेश की। आपको ये कहने का जो अवसर मिल रहा है फिर नहीं मिलेगा।
अरे अजीम जी, आप क्या प्रशासन से डर रहे हैं या फिर सरकार से डर रहे हैं?
हम किसी से नहीं डरते, डरते वो हैं जो गलत होते हैं। दलाल डरते हैं, धोखेबाज डरते हैं, दोगले डरते हैं। हम नहीं डरते किसी प्रशासन से, हम सच्चे हैं और अपनी सच्चाई से मांग कर रहे हैं। हम क्यों डरेंगे उनसे, प्रशासन से?
तो फिर घर पर बैठ के मांग करेंगे?
क्यों? ये हम ज्ञापन देना, राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपना, जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपना, साइकिल यात्राएं निकालना, ब्लॉक मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन करना, क्या ये आपको आंदोलन नहीं दिखाई दे रहा है?
वे तो आप खुद को चमका रहे हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये हमारे नेताजी की जो हम लोगों का जो प्यार है अपने नेता के प्रति, ये उमड़ रहा है और जन आक्रोश फैल रहा है। और धीरे धीरे अगर इसी तरह से शिकंजा कसता रहा तो आप देखिए समय आएगा, आप देखेंगे सड़कें जाम हो जाएंगी, शांति व्यवस्था को बनाए रखना मुश्किल हो जाएगा।
अजीम भाई, अज-, अजीम भाई कैसी सड़कें? अरे आपका एक नेता कह देता है खून पर नदियाँ बहा, मतलब सड़कों पर खून बहा देंगे, यूनिवर्सिटी का गेट टूटा तो ये कर देंगे, और आप उसी नेता को दरकिनार कर दे रहे हैं।
देखिए, इस प्रकार से समाजवादी पार्टी कोई आंदोलन नहीं करती कि खून की नदियां बहा देंगे। ये समाजवादी पार्टी का स्टैंड नहीं है, ये समाजवादी पार्टी का लोगों का बयान नहीं है। ये कुछ लोग होंगे जिन्होंने ये आवाज़ उठाई होगी। समाजवादी पार्टी के लोग इस तरह की आवाज़ नहीं उठाते हैं जिस तरह की आप बता रहे हैं।
अच्छा, जो अभी, अभी आपने मिठाई बांटी है, उसका मकसद क्या है?
इसका मकसद है हमारे दिलों को थोड़ी सी आज राहत पहुंची है। जो गेट तोड़ने की का, त्वरित कार्रवाई हो रही थी, यहाँ पर नोटिस चिपकाए जा रहे थे, Azam Khan साहब के घर पे जाके नोटिस चिपकाए जा रहे थे। कम से कम हम लोगों को हाई कोर्ट ने जो राहत दी है उसके लिए हम खुश हुए हैं।
अजीम भाई कहाँ, अच्छा चलिए आपको मैं हर बार देखता हूँ, और कहाँ है समाजवादी पार्टी के और लोग कहाँ हैं Rampur जिले के?
हमारी इसको जी
भूमिगत हो गए, योगी जी का खौफ है, सरकार का खौफ है, क्या है?
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए अभी हमारे छात्र सभा के वैभव यादव जी, आप देखिए साइकिल यात्रा पर निकले हुए हैं, मौन साइकिल यात्रा उन्होंने निकाली और समाजवादी पार्टी कार्यालय दारुल आवाम से भी लोग जाकर के ज्ञापन दे करके आए जिलाधिकारी महोदय को। ऐसा नहीं है, ऐसी भ्रम की स्थिति मत फैलाए प्लीज़।
मतलब नहीं, मतलब यही करेंगे, साइकिल चले गए।
नहीं नहीं, ये गलत है। ये भारतीय जनता पार्टी की चालें हैं हम लोगों को बिखराव कराने के लिए, समाजवादी पार्टी को तोड़ने की।
मतलब अगर, अगर कोई आपसे आपके बारे में सवाल पूछ ले अजीम भाई, तो हम भारतीय जनता पार्टी के एजेंट हो जाएंगे। किसान वाले कहते हैं ये गोदी मीडिया है, गोदी मीडिया हो जाएगी। आपसे पूछो तो आप कहते हो भाई BJP के वहां से बोल।
देखिए, जब गलत सवाल करेंगे तो उसका जवाब गलत आएगा। आप भ्रम की स्थिति मत फैलाएं। मान्यवर महोदय, पत्रकार बंधु, आप ये देख रहे हैं कि समाजवादी पार्टी लोग कितने चिंतित हैं Azam Khan साहब की सेहत के लिए और Jauhar University के गेट के लिए। क्या करें, सड़कों पर उतरना, सड़कों पर बैठ करके यूँ समझ लीजिएगा आंदोलन करना, भूख हड़ताल करना बाकी रह गई है। वो भी अगर चाहते हैं तो वो भी हम उसके लिए करेंगे अगर इस तरह का सिलसिला जारी रहा तो।
चार हफ्ते का समय दिया है, चार हफ्ते का स्टे मिला है, उसके बाद क्या करेंगे?
चार हफ्तों में हमें उम्मीद है कि भारत सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार और न्यायालय इस बात पर ध्यान देगा कि एक शिक्षा का मंदिर जिससे किसी को नुकसान नहीं है, इस गेट से बताइए क्या नुकसान है?
अजीम भाई, सरकार तो कह रही है सरकारी जमीन पर कब्जा कर लिया आपने।
सरकारी ज़मीन पे इनके भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय जल संचयन मंत्री ने कब्जा कर रखा है। पहले उस जगह को छुड़वाइए जिसमें करोड़ों रुपए कमा रहा है वहां का शिक्षा।
सरकार तो पहले सरकार से छुड़वाएगी।
ये शिक्षा का मंदिर है और इससे किसी को कोई आपत्ति नहीं है, किसी को कोई परेशानी नहीं है। ये स्थानीय बैठे हैं यहाँ पर, सालिम घोसी जी पड़ोसी हैं, देखिए इसी यूनिवर्सिटी के।
अच्छा, आ-, Azam Khan ने सही किया, Azam Khan ने सही किया, अरे Azam Khan ने सही किया
क्या गलत किया, गलत क्या किया?
कि सरकारी जमीन पे जमीन पे बना लिया भाई, सरकारी जमीन है तभी जुर्माना पड़ा।
सरकारी ज़मीन पे नहीं है, सरकारी ज़मीन पे अगर बना है तो बना क्या है, क्या बना है?
देखिए ना आप, गेट बना है।
ये ये गेट क्या है? ये ये विश्वविद्यालय की रक्षा के लिए गेट बनाया गया है। मान लो, चलो तुम्हारा आरोप भी अगर सच मान लेते हैं, तो क्या इस मंदिर, इस जगह पर शिक्षा के मंदिर की हिफाजत के लिए Azam Khan साहब ने अपनी बिल्डिंग बना ली, अपना कोई शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बना लिया, अपना कोई घर बना लिया उनके परिवार के किसी दस सदस्य ने? आप देखिए कितना आलीशान गेट लगा हुआ है। आप इसको, आप इसको बिगाड़ करना चाहते हैं?
अच्छा, जो आजम, Azam Khan, जो Azam Khan जो करें वो सही।
Azam Khan साहब बिल्कुल सही काम कर रहे हैं। Azam Khan साहब ने जो भी काम किया है बिल्कुल सही काम किया है। ये मुखालिफों की चालें हैं और बदनाम कर रहे हैं Azam Khan साहब को।
किसानों की जमीनें हैं, किसानों की जमीनें हैं भाई अजीम भाई।
किसी किसान की ज़मीन नहीं है, ये सब खड़े किए हुए हैं किसान, ये भी खड़े हैं बराबर में पड़ोसी। पूछिए वो बिल्डिंग देखिए किसकी, इनकी ज़मीन पर बनी हुई है। प्रतिफल मिला आपको हर रंग से पूरा? पूछिए, ये खड़े हैं, इनका लिए इंटरव्यू आप और बुलाइए।
तो वो किसान कौन है अजीम भाई, वो किसान कौन है जो अट्ठाईस पहुंच गए?
आलियागंज में ये सब खड़े किए गए हैं मुखालिफों ने। Azam Khan से ज़ाती दुश्मन जो दुश्मनी जो निकालना है ये उनकी चालें हैं। कोई किसान ऐसा नहीं है जो Azam Khan साहब के खिलाफ हो। इक्का दुक्का उनको खड़ा करके मुकदमे कायम करा दिए गए झूठे, और उसमें भी जमानतें हो गई हैं। ये बहुत गलत हो रहा है। शिक्षा के मंदिर को कम से कम निशाना मत बनाओ। कम से कम मेरी भारतीय जनता पार्टी के योगी जी से ही निवेदन है, प्रधानमंत्री जी से भी निवेदन करना चाहूँगा कि आप अगर कोई व्यक्तिगत नाराजगी है Azam Khan साहब से तो ठीक है, आप देखिए वो आपने उनको आप शिकंजा कैसी रखा है, लेकिन कम से कम इस शिक्षा के मंदिर को तो मत करिए, इसको निशाना मत बनाइए।
भाई अजीम भाई, योगी जी को, योगी जी को आप दोषी क्यों ठहर रहे हैं? Azam Khan ने सरकारी जमीन पे बना लिया ना इसको।
योगी जी ने, मोदी जी ने, उनके मंत्रियों ने जो कब्जे कर रखे हैं ज़मीन पे, उनकी तरफ तो कोई ध्यान नहीं दे रहा है। वो सरकारी ज़मीन बेच करके, अरे ईमानदार, सबसे महाभ्रष्ट, सबसे महाभ्रष्ट जो झूठी सरकार है ये भारतीय जनता पार्टी की।
देश की ईमानदार सरकार है। अच्छा, कैसे कह सकते हैं बताइए?
कैसे कह सकते हैं? इनकी योजनाएं उठा के देख लीजिए।
देखिए, अरे योगी जी ने बिजली के दिए कनेक्शन दिए फ्री में, सिलेंडर दिए, गरीबों को छत दी।
इन <laughs> अरे क्यों ऐसी बातें कर रहे हो, ऊंट के मुंह में जीरा वाली बातें। इतनी जनता परेशान है, देखिए हंस रहे हैं सब लोग। इतना जो इन्होंने योजनाएं बहुत अच्छी बनाई हैं, मैं दाद दूंगा, ताली बजाऊंगा, सलाम करूंगा उनको, लेकिन उनकी योजनाओं का जो क्रियान्वयन है दस परसेंट भी नहीं है भाई साहब।
अच्छा, तो ये आपने बनाया सही,
बिल्कुल सही है और शानदार यूनिवर्सिटी है, ये हमारी आन बान शान है।
मतलब योगी जी कार्रवाई करें तो वो गलत और आप गुंडागर्दी करें तो ठीक।
नहीं, हमारी कभी गुंडा, समाजवादी लोग कभी गुंडागर्दी नहीं करते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने गुंडागर्दी दिखा दी करके ब्लॉक प्रमुखी के चुनाव में, जिला पंचायत के चुनाव में बार बार इस बात को बोलता हूं मैं। और देख लीजिए, अट्ठाईस सदस्य वाला हार गया, सात सदस्य वाला जीत गया। जनता ने जिन्होंने जनता ने जिनको जिताया वो हार गया।
अरे भाई अजीम भाई, ये परंपरा तो आपकी है,
गलत बात है पत्रकार बंधु, ये भारतीय जनता पार्टी हमारे नेता Azam Khan साहब को परेशान कर रही है, जाति दुश्मनी निकाल रही है उनसे और Jauhar University जैसे इदारे को निशाना बना रही है।
अजीम जी, सरकारी जमीन हथियाने से अपने कारनामे नहीं छुपा पाएंगे Azam Khan.
सरकारी ज़मीन हथियाने का जो आरोप लगाया जा रहा है वो बिल्कुल झूठा बेबुनियाद है। आप खुद देखिए, कैमरा लेकर के खड़े हुए हैं, गेट कहाँ पर है, सड़क कहाँ पर है, ये आरोप गलत है। पीडब्ल्यूडी की अगर कोई ज़मीन थोड़ी बहुत आ भी रही हो, चलो मान लेते हैं, चलो आ रही है मान लेते हैं, तो इसमें बना क्या है?
आ रही है, आ नहीं रही, आ रही है।
Azam Khan साहब ने बिल्डिंग बना ली अपने, कोई उनका परिवार का सदस्य घर बना के बैठा है, कोई दुकान खोले बैठा है। ये बताइए यहाँ पर क्या बना है? ये क्या आपको दिखाई नहीं दे रही? जौहर जौहर विश्वविद्यालय इतना खूबसूरत, इतना शानदार, जो हजारों बरसों में कभी कोई बना पाता है। Azam Khan साहब ने एक यूनिवर्सिटी बना दी, उनके पीछे पड़ गए, उनको शिकंजे पे शिकंजा कस के उनको झूठे मुकदमे में फंसाया जा रहा है।
आप गलत करते रहे वो सब सही है।
गलत हमने नहीं किया है, हमें गलत बनाया जा रहा है, कोई गलत नहीं हुआ है, बिल्कुल सही काम हुआ है। जिन किसानों की ज़मीनें इसमें आई थी उनको प्रतिबल दे दिया गया।
मैं आपको बताऊं, Azam Khan पर आरोप सरकारी जमीन पर बना लिया। कल पंद्रह अगस्त थी, आपका सांसद को राष्ट्रीय गान तक का याद नहीं।
देखिए, ये व्यक्तिगत मामला है उनका, उनकी क्या समझ में नहीं आया, भूल गए क्या हुआ है, इसके बारे में मैं टिप्पणी नहीं करूंगा, ये उनका व्यक्तिगत मामला है। आप हमसे अगर जनगणमन भी कराना चाहते हैं तो करवा लीजिए, हम अभी सुना देते हैं,
मुझे पता है अजीम अजीम इकबाल जो नेता है उनको पता होगा, लेकिन मुझे, मैं ये पूछ रहा हूँ, समाजवादी पार्टी पर ही दाग क्यों लग जाता है?
हमको बता बता देते हैं। धन्यवाद। देखिए, समाजवादी पार्टी पर दाग लगाया जा रहा है, लगता नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी की चालें हैं और समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में कड़ी टक्कर होने जा रही है और पूरा का पूरा सूपड़ा साफ होने जा रहा है भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश से। और समाजवादी पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ में तीन सौ पचास से प्लस सीटें जीतने जा रही है।
सपने देखने का सबको अधिकार है,
सपने नहीं है मान्यवर, कैमरा लेके जाइए गांव देहात में, अंदर इंटीरियर में, जहां पर सड़क बना दिखाई है मोदी जी ने, योगी जी ने, वहां पर कीचड़ के गड्ढे पड़े हुए हैं। कहें तो अभी ले चलूं अभी आपको, किसी भी गांव में जाके देखिए, सारे प्रधान पैसा खा गए उसके, साफ बेवकूफ़ बना रहे हैं, भ्रष्टाचार में लिप्त है ये सरकार।
मतलब गेट को बचाने के लिए कुछ भी करेंगे।
ऐसा कुछ नहीं है, जो आपने सवाल किया उसका जवाब दे रहा हूं। जो भ्रष्टाचार हो रहा है,
अगर नहीं, अगर योगी जी आपसे ये कह दें कि आपके Azam Khan जो Rampur के सांसद हैं उन्होंने गलत काम किया तो आप पैर भी उतर जाते हैं।
मैं ये जानता हूं Azam Khan साहब ने आने वाले मुस्तकबिल के लिए, आने वाले बच्चों के मुस्तकबिल के लिए ये काम किया है। उन्होंने अपने लिए ये काम नहीं किया है। तिहत्तर साल की आयु हो चुकी है उनकी, उनके परिवार वाले वो खुद क्या कर लेंगे इसका? ये कितने दिन यहाँ पर मतलब ये है कि जीवन जी लेंगे? मेरी बावन साल की उम्र हो गई है, मुझे कल का पता नहीं है। उन्होंने कम से कम इतना बड़ा काम करके दिखा दिया अपनी कौम के लिए, उसको निशाना बनाया जा रहा है।
तो क्या अच्छा अब मैं पूछ रहा हूँ कि हाई कोर्ट से भी आपको स्टे मिल गया, आप लोग इनलीगल तौर से लीगल में चले गए, क्या करेंगे इस गेट को बचाने के लिए?
जी। जी,
अगर हाई कोर्ट का जो चार हफ्ते बाद अगर कोई डिसीजन ऐसा आता।
क्या करेंगे? अपनी जान की बाजी लगा देंगे इस गेट को बचाने के लिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते। तुम्हारे बुलडोज़र अगर आएंगे तो उनके आगे लेट जाएंगे, हमें कुचल के तोड़ देना इस गेट को।
फिर तो ये गुंडागर्दी हो गई। आप
नहीं, गुंडागर्दी नहीं हुई, ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में लोग अपनी मांग करते हैं, कोई गलत बात नहीं है। अगर ये गेट इस किसी को परेशान कर रहा हो तो मतलब Azam Khan साहब खुद इसमें के हैं, वो गलत चीज़ों को खुद बर्दाश्त नहीं करते हैं।
अच्छा
उन्होंने अपनी सरकार में रहते हुए अतिक्रमण हटवाए खुद।
अच्छा आखिरी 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 सवाल इकबाल साहब, आखिरी सवाल, Azam Khan पर कई दर्जन मुकदमे दर्ज हैं। Azam Khan कहते थे बेदाग, यूपी का एक ऐसा लीडर बेदाग, अब दागदार हो गया।
वही तो, वही तो उनसे सबसे बड़ी गलती हो गई माननीय Azam Khan साहब से कि Azam Khan साहब ने सबकी बोलती बंद कर दी थी लोकसभा में जब उनको बोलने का मौका मिला था, तो वो, वो उनका ये कहना कि मेरा दामन बेदाग है, आज उसमें दाग लगाने के प्रयास किए गए हैं और दाग लगा दिए गए हैं उनके, उनके ऐसा कुछ नहीं है।
तो खुद लगवा लिए, लगवा लगवाए नहीं BJP गवर्नमेंट ने,
मुर्गी चोरी, बकरी चोरी, भैंस चोरी, ये दाग नहीं है, ये दाग नहीं है, ये काम गलत किया Azam Khan साहब ने Jauhar University बना करके।
की हो चोरी की होगी तभी तो मुकदमे तभी दर्ज हुए।
इतना बड़ा योगदान है, हजारों करोड़ रुपए भीख मांग के जनता से इन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया, उसकी शाबाशी मिलनी चाहिए थी, सराहना मिलनी चाहिए थी, Azam Khan साहब का जगह जगह सम्मान होना चाहिए था। बदले में इसका मतलब हमारे मुकदमे मुकदमे पर मुकदमा फंस डाला जा रहा है। ये कितनी गलत बात है।
अच्छा, बकरी नहीं चुराई,
कैसी बातें करते हैं, इतना बड़ा नेता बकरी चुराएगा, मुर्गी चुराएगा, ये तो आप लोगों का आरोप है। तमाशा बना के रख दिया आपने न्यायालय का, अदालतों का।
मतलब अच्छा अच्छा सुन लीजिए सर, अच्छा सुन तो लीजिए अजीम भाई, सवाल करें, सवाल अगर अगर सवाल हम कर लें तो आप हम लोगों पर चढ़ जाते हैं।
अदालतें खुद फंस रही हैं आपके, आपके मुकदमों से। नहीं नहीं, गलत बात है। देखिए, थोड़ा सारा जन आक्रोश हो जाता है, थोड़ा गुस्सा इसलिए आ जाता है कि हमारे नेता को फंसाया जा रहा है। देखिए, हमारे नेता को ऐसा, हमारे आप जो सवाल कर रहे हैं उसका जवाब हम दे रहे हैं। देखिए, आपने कहा सरकारी जगह पे कब्जा कर लिया, कहाँ कर लिया भैया कब्जा? देखो गेट बना हुआ है, सिर्फ सड़कें बनी हुई हैं, लगा हुआ है, काम कर रहा है। देखिए स्टूडेंट आ रहे हैं, जा रहे हैं, और गेट कितना दूर है।
अजीम जी, ऐसे कोई काम नहीं होता, ऐसे कोई काम नहीं होता। चुनाव नजदीक आ रहा है, बाहर आइए, बड़बोल बोल बोलने से कुछ नहीं होगा।
हम लोग काम कर रहे हैं गाँव गाँव मैडम, और हम लोग काम कर रहे हैं, मतदाताओं को जागरूकता फैलाने का काम करने जा रहे हैं। हर गांव में हमारी समाजवादी समर्थक मोर्चा की टीम जाने वाली है और मतदाता जागरूकता कैंप लगाने जा रहे हैं। आपको बुलाएंगे, आप देखिएगा।
बहरहाल एक बात साफ है कि समाजवादी पार्टी इस बार इस मूड में है आर और पार। यदि यूनिवर्सिटी का गेट पर बुलडोजर चला तो समाजवादी पार्टी के समर्थक बुलडोजरों का सामना करेंगे। बहरहाल प्रशासन के बुलडोजरों को इन समाजवादी समर्थकों को भी देखना होगा।